तो आज का हमारा करंट का टॉपिक है जैविक हथियार सम्मेलन पर। फिलहाल यहाँ पर एक प्रस्ताव आया है जो UNSC में लेकर आया गया है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में। तो ऐसा क्यों आया है, लाया किसका द्वारा गया है? तो अभी आप एक घटना देख रहे होंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, रशिया वर्सेस यूक्रेन, है ना, मुद्दा लगातार चल रहा है। अब वहां पर मुद्दा यह है कि रशिया के द्वारा यह बोला गया कि यूक्रेन और अमेरिका के द्वारा जैविक हथियारों को लेकर, उसके प्रयोग को लेकर वहां पे उल्लंघन किया जा रहा है, जिसको लेकर के यहां पर UNSC में प्रस्ताव रखा गया था और उनके पक्ष में यहां पर वोटिंग इत्यादि करनी थी। जब भी ऐसे प्रस्ताव आते हैं तो उसकी स्वीकार्यता और अस्वीकार्यता के पक्ष में वोट किया जाता है, जितने भी मेंबर होते हैं उन सब के द्वारा। अगर उसके पक्ष में यहाँ पर वोट पड़ता है तो पर्टिकुलर उन देशों के खिलाफ फिर यहाँ पे कार्रवाई की जाती है, और अगर वहां पे प्रस्ताव पारित नहीं हुआ तो वो वहीं समाप्त हो जाता है। तो ऐसा ही एक प्रस्ताव यहाँ पर फिलहाल अभी कुछ दिन पहले ही रशिया के द्वारा लेकर आया गया। अब यहां पर देखिए क्या पॉइंट होते हैं, अर्थात क्या क्या ऑप्शन होते हैं एक देश के पास ऐसे प्रस्तावों पर। पहला कि पक्ष में आप वोट कर सकते हो, दूसरा आप विपक्ष में वोट कर सकते हो, और तीसरा आप अनुपस्थित रह सकते हो, अर्थात आप उठ के बाहर चले जाओ। अब ऐसे प्रस्तावों में खासकर जब कूटनीतिक जब संबंधों की हम बात करते हैं तो यहां पे क्वेश्चन मार्क आता है कि कोई ऐसा भी देश हो सकता है जो प्रस्ताव लाने वाले देश के साथ भी अच्छे संबंध हों और जिसके खिलाफ लाया गया है उस देश के साथ भी उसके अच्छे संबंध हों। तो फिर ऐसे देश के पास ऑप्शन क्या बचता है कि पक्ष में वोट करे या विपक्ष में वोट करे, या फिर वो तीसरा ऑप्शन ले ले कि अनुपस्थित हो जाए, ना मैं तुम्हारे विपक्ष में बोल रहा हूं ना मैं तुम्हारे पक्ष में बोल रहा हूं, तो दोनों से संबंध खराब नहीं करने हैं और चुपचाप दरवाजे से बाहर चला जाए। अब देखा जाए तो यहां पर भी ऐसा ही हुआ। रशिया था एक तरफ जो प्रस्ताव लाने वाला था, अमेरिका था एक तरफ जो कि वहां पर जिसके खिलाफ लाया गया था, और तीसरा हम लोग यानी भारत, जिसके संबंध देखे जाएं तो रशिया के साथ भी अच्छे हैं और अमेरिका के साथ भी अच्छे हैं। तो वो क्या करेगा? अनुपस्थित, गायब, पिछले दरवाजे से चुपचाप निकल गए कि ना हम आपके लिए कुछ कहेंगे ना इनके खिलाफ कुछ बोलेंगे। लेकिन फिर भी बातें तो हुई, और बातें जो हुई हैं वही हमें यहाँ पे समझना है। समझना यह भी है कि जैविक हथियार सम्मेलन है क्या, ये जैविक हथियार क्या होते हैं, और इसको लेकर जो ये सम्मेलन यहाँ पे बुलाया गया है आ, वो क्या है, इसमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट है वो देख लेते हैं। फिलहाल ये चर्चा का जो विषय है वैसे मैंने आपको बता दिया है, वही कहानी यहाँ भी लिखी हुई है कि भारत ने रूस द्वारा प्रस्तावित संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के उस प्रस्ताव में यहाँ पे अनुपस्थित रहा जिसमें अमेरिका और यूक्रेन पर जैविक हथियार सम्मेलन के उल्लंघन करने के लिए सैन्य जैविक गतिविधियों को अंजाम देने का यहाँ पे आरोप लगाया गया है।
इस प्रस्ताव से पहले भारत हाल ही में UNSC के एक अन्य प्रस्ताव से भी अनुपस्थित रहा, जिसमें रूस के चार यूक्रेनी क्षेत्रों के कब्जे को अमान्य घोषित करने की मांग उठाई गई। देखा जाए पूरे घटनाक्रम में रशिया वर्सेस यूक्रेन में भारत की विदेश नीति कैसी रही है, ये एक सोचने वाली बात रही है। ये एक अपना एक टॉपिक है, भारत की विदेश नीति रशिया वर्सेस यूक्रेन युद्ध में आपको क्या लगता है कैसी रही है? इसको थोड़ा सा देखा है आपने? अलग अलग कई वीडियोस वैसे इस पे आ चुके हैं। आपको क्या लगता है भारत की रणनीति कैसी रही है, इसके पक्ष विपक्ष में क्या कहना चाहेंगे? ये अपना एक मुद्दा है, सोचिएगा, काफी पढ़ा होगा वैसे इसके बारे में। लेकिन फिलहाल यहाँ पे जैविक हथियार सम्मेलन क्या है वो देख लेते हैं। ये तो एक मुद्दा था जो इतने पे खत्म हो गया, लेकिन क्योंकि टॉपिक यहाँ पे जुड़ गया जैविक हथियार सम्मेलन, तो हमें यहाँ पर इस चीज को अच्छे से समझ लेना है ये क्या है। जैविक हथियार सूक्ष्म विज्ञानी एजेंटों अर्थात बैक्टीरिया, वायरस और कवक या विषाक्त पदार्थों का यहाँ पर उपयोग जानबूझकर मनुष्यों, जानवरों और पौधों की मौत, उन्हें नुकसान पहुंचाने के लिए किया जाता है। अर्थात कुछ ऐसे बायो वेपन्स का हम प्रयोग करते हैं एक पर्टिकुलर क्षेत्र के जीवों को, मनुष्यों को नुकसान पहुंचाने के लिए, एक तरीके का हथियार जो सामने वाले को मारने के लिए किया जाए। ठीक है, तो इन्हें हम कहा जाता है जैविक हथियार, इन्हें कहा जाता है, जिसमें आपको यहां पे मनुष्य गोलीबारी नहीं करता है, किसी मनुष्य को नहीं भेजता है, यहां क्या करता है, सिर्फ यहां बैक्टीरिया, वायरस या कवकों को छोड़ देता है। कैसे छोड़ेगा, उसके माध्यम अलग-अलग हो सकते हैं, वायु के माध्यम से या जल में छोड़ दिया, जो लोग पिएंगे उनकी बॉडी के एंटर जाएगा, सांस लोगे आपकी बॉडी के अंदर जाएगा, और जब ये जाएंगे तो आपकी बॉडी में जाने के बाद जो भी इनको जिस तरीके से डिजाइन किया होगा, जिस भी बॉडी पार्ट को हर्ट करने के लिए या जो भी काम करना होगा वो जाके वहां पे करना शुरू करेंगे। तो इस तरीके के हथियारों को ही जैविक हथियार सम्मेलन यहाँ पे कहा जाता है। अब इसके बारे में थोड़ा समझते हैं कि क्या रहा है पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट। देखिए, औपचारिक रूप से बैक्टीरियोलॉजी लॉजिकल अर्थात जैविक और विषाक्त हथियारों के विकास, उत्पादन, उसके भंडारण, उसके विनाश के निषेध पर एक अभिसमय के रूप में हम इसे जानते हैं। ठीक है, भंडारण, विनाश के निषेध पर अभिसमय, अर्थात यहां पर देखा जाए आप जैविक हथियारों के ना तो आप विकास कर सकते हैं, ना ही आप उत्पादन कर सकते हैं और ना ही उसका आप भंडारण कर सकते हैं। ठीक है, तो यहां पर यह कुछ भी आप नहीं कर सकते अगर आपने इस पर हस्ताक्षर इत्यादि यहां पे किया हुआ है। जिनेवा यानी कि स्विट्जरलैंड में अभिसमय पर यहां पर एक तरीके का हस्ताक्षर या वार्ता यहां पर हुई थी निशस्त्रीकरण सम्मेलन के समय में। 26 मार्च 1975 को यह लागू हुआ और इसका जो दायरा है यह जैविक और विषाक्त हथियारों के विकास, उत्पादन, अधिग्रहण, हस्तांतरण, भंडारण, उपयोग को प्रभावी ढंग से यहां पे प्रतिबंधित करता है। कई सारे देश ऐसे होते हैं जो बना लेते हैं और इसका व्यापार करते हैं किसी दूसरे देश को बेच करके, लेकिन होता क्या है कि जिस देश के द्वारा बनाया गया, हो सकता है वो थोड़ा जिम्मेदार देश हो, वो प्रयोग ना करे, लेकिन ये जिसको सेल कर रहे हैं क्या वो भी उतना जिम्मेदार होगा? क्योंकि आजकल के जो देशों के प्रशासक हैं वो थोड़े से दिमाग से खासकर उत्तर कोरिया जैसे देशों को आप देख लें तो उनका कुछ भी कभी भी कर सकते हैं। यूक्रेन में देखिए अभी पुतिन के द्वारा जो किया गया, तो ये घटनाक्रम है जहां पर इस तरह की समस्याएं हो सकती हैं। महत्व क्या है इस तरह के अभिसमय का? यह सामूहिक विनाश के हथियारों के प्रसार को सीमित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के प्रयासों में एक प्रमुख तत्व है। इसने जैविक हथियारों के खिलाफ एक मजबूत मानदंड यहाँ पे स्थापित किए हैं। और देखा जाए तो जब चाइना एक तरीके से कोविड नाइनटीन का जो एक इम्पैक्ट खड़ा हुआ था, वहां पर भी इसी को लेकर क्वेश्चन मार्क किया गया था कि चाइना ने ये जानबूझकर बनाया है और इससे वैश्विक स्तर पर इससे नुकसान पहुंचाने के लिए देशों को आर्थिक स्तर पे, मानवीय स्तर पर और अन्य तरीके से यहाँ पर उसका एक जैविक हथियार के तौर पर प्रयोग किया जाता है। और इसको लेकर काफी उस पर दबाव भी बनाया गया था, लेकिन कभी भी मोस्टली ज्यादातर यहाँ पर इसको सपोर्ट उतना मिला नहीं इस कॉन्सेप्ट को, ना ही चाइना पर उतना इसके लिए दबाव बनाया गया, क्योंकि इसने विश्व स्तर के साथ साथ चाइना को भी बहुत बुरी तरह इसमें प्रभावित किया था। और मोस्टली इसलिए भी नहीं क्योंकि कोई भी देश अपने ही लोगों के नुकसान नहीं पहुंचाएगा, कोई भी हथियार का अपने ही लोगों पर प्रयोग नहीं करेगा, वो भी इतने बड़े स्तर पे। तो इसलिए उतना इसको दावा या नहीं मिला, लेकिन इसको जरूर यहां पर कहा गया कि कोविड नाइनटीन एक तरीके का जैविक हथियार हो सकता है। देखा जाए तो डब्ल्यूएमडी की सभी श्रेणियों पर प्रतिबंध लगाने वाली यह पहली बहुपक्षीय निशस्त्रीकरण संधि है। बहुपक्षीय कहने का मतलब कि यहाँ पर जहां पर कई सारे पक्ष यहाँ पर शामिल, अर्थात कई सारे देशों के द्वारा जिस पर हस्ताक्षर यहाँ पर किया जाए। वर्ष 1925 में जिनेवा प्रोटोकॉल का एक पूरक यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि इसको बनाया गया जैविक हथियारों संधि को लेकर के, जिसके द्वारा युद्ध में जैविक और रासायनिक हथियारों के उपयोग को प्रतिबंधित किया गया था। जैविक के साथ साथ जो कोई भी केमिकल ऐसा यूज नहीं किया जाएगा जो कि आपको यहां पर नुकसान पहुंचा सकता है। कोई भी ऐसी केमिकल आपको हवा और इत्यादि के माध्यम से नहीं छोड़े जाएंगे, जो जैसे कि आपने भोपाल गैस त्रासदी याद होगी, उसमें क्या हुआ था, एक रासायनिक गैस कौन सी, हाँ वो क्या हुआ था, उसका स्राव हो गया था, हवा में वो बाहर निकल गई थी और वो जहां तक फैली, जितने लोगों ने उसको रात में वहां पे लिया उनकी मृत्यु हो गई। तो इस तरह का रासायनिक या कोई भी जैविक आप यहां पर इसमें प्रयोग नहीं कर सकते हैं। लीग ऑफ नेशन के तत्वाधान में जिनेवा में आयोजित एक सम्मेलन में एक प्रोटोकॉल स्थापित किया गया, बनाया गया, जिसे जिनेवा प्रोटोकॉल कहा जाता है। इसी पर यहां पे हस्ताक्षर किए गए और फाइनली 1928 में यह लागू हो गया। भारत ने क्या इस प्रोटोकॉल की पुष्टि की है? तो ध्यान रखिएगा, भारत ने ऑलरेडी इसकी पुष्टि कर रखी है कि भारत कोई भी जैविक या रासायनिक हथियारों का प्रयोग कभी भी नहीं करेगा, न इसके उत्पादन, भंडारण इत्यादि की स्थितियों को करेगा। देखा जाए जो प्रस्ताव यहां पर आया गया था उसकी स्थिति को यूएनजीसीए में, संयुक्त राष्ट्र के संकल्प और निर्णय पर संयुक्त राष्ट्र के अंगों की एक राय, इच्छा की औपचारिक एक अभिव्यक्ति होती है ये, जिसमें संकल्प की जो प्रकृति है वह निर्धारित करती है कि क्या इसे राज्यों के लिए बाध्यकारी माना जाता है।
यूएनजीए प्रस्ताव में कहा गया है कि संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुच्छेद 10 और अनुच्छेद 14 में महासभा के प्रस्तावों की सिफारिशें कहा गया इसे, ठीक है? किस स्तर पर इसे रखा गया है? कि सिफारिशें हैं ये। अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायालय है उसके माध्यम से महासभा के प्रस्तावों की सिफारिशी प्रकृति पर बार बार जोर दिया जाता रहा है। जो भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो भी मामले होते हैं किन्हीं दो देशों के मध्य, वो कहां सुने जाएंगे? आपके अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में ये विवाद सुने जाते हैं। हालांकि संयुक्त राष्ट्र के आंतरिक मामलों से संबंधित महासभा के कुछ प्रस्ताव जैसे कि बजटी निर्णय, निम्न श्रेणी के निकायों को निर्देश देना स्पष्ट रूप से यहां पर बाध्यकारी हैं, अर्थात महासभा को ये काम यहां पर करने होते हैं। UNSC जो प्रस्ताव होता है उसमें सामान्य तौर पे चार्टर के अध्याय सात के तहत संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के द्वारा अपनाए गए प्रस्तावों को चार्टर के अनुच्छेद 25 के अनुसार बाध्यकारी यहां पर माना जाता है। अर्थात यदि कोई चीज यहां पर या चार्टर आपको रखा जाए UNSC में अध्याय सेवन के अनुच्छेद 25 के तहत, तो बाध्यकारी होगा, उस पर वहां बातचीत होगी और उसको आगे बढ़ाया जाएगा, चर्चा होगी, वोटिंग इत्यादि होती है। हालांकि वह UNSC के स्थायी सदस्यों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले वीटो के अधीन होंगे, अर्थात यदि कोई वीटो कर देगा तो वो समाप्त हो जाएगा, अर्थात वो प्रस्ताव रखा ही नहीं जाएगा। वीटो कितने लोगों के पास है UNSC में? पांच देशों के पास है। किसके किसके पास?
भारत, रूस, चाइना, अमेरिका, ब्रिटेन, जापान।
कितने? छह लोग हो गए।
जापान भी नहीं सर।
हम्म तो यहां पे देखिए, रूस और यूक्रेन से जुड़े संयुक्त राष्ट्र के पिछले प्रस्तावों पर भारत का रुख यहां पर फाइनल देख लेते हैं क्या रहा है, इससे थोड़ा बहुत अंदाजा यहां पे लगेगा। देखिए, भारत ने संयुक्त राष्ट्र के कई सारे बहिष्कार प्रस्तावों का बहिष्कार यहां पे कर रखा है, जैसे कि यूएस प्रायोजित UNSC प्रस्ताव जिसमें यूक्रेन के खिलाफ रूस की आक्रामकता की कड़े शब्दों में यहां पर निंदा की गई है, भारत उसकी उसका उन्होंने बहिष्कार किया, उसको वहां पर स्वीकार उन्होंने नहीं किया है। रूस ने यूक्रेन में मानवीय स्थिति पर UNSC के प्रस्ताव का मसौदा तैयार किया जिसमें नागरिकों की सुरक्षित, तीव्र, स्वैच्छिक, निर्बाध निकासी सुनिश्चित करने के लिए बातचीत के जरिए संघर्ष विराम का यहां पे आह्वान किया गया। यूक्रेन में रूस के कार्यों की जांच के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय आयोग की स्थापना हेतु संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में प्रस्ताव पारित किया गया और साथ ही यूएनजीए का प्रस्ताव जिसने यूक्रेन में रूस की सैन्य कार्रवाई के लिए उसकी निंदा की। इस प्रस्ताव से अनुपस्थित रहने वाले चौंतीस अन्य देश भी थे जिसमें चीन, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका के अलावा मध्य एशियाई देश भी यहां पर शामिल रहे। और साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का प्रस्ताव जो चार परमाणु ऊर्जा स्टेशनों चेरनोबिल सहित कई परमाणु अवशिष्ट स्थलों पर सुरक्षा संबंधित है, क्योंकि रूसियों ने उस पर नियंत्रण यहाँ पे कर लिया था। तो भारत ने ऐसे सभी प्रस्तावों को जो कि UNSC में प्रस्तुत किए गए हैं और मोस्टली रूस वर्सेस यूक्रेन के मुद्दे पर मोस्टली भारत ने क्या किया है, या तो उसने उसका बहिष्कार किया है या उसमें अनुपस्थित रहा है, उसमें कोई भी राय उन्होंने स्पष्ट कभी भी नहीं रखी है। भारत ने अपनी विदेश नीति में रसिया वर्सेस यूक्रेन के युद्ध की स्थिति में अपनी नीति को पूरी तरीके से यहां पे एक तटस्थ नीति के तहत ले आया है। भारत की विदेश नीति कैसी रही है?
शॉर्ट फॉर्म में फिलहाल इतना, एक तटस्थ विदेश नीति का पालन किया गया है और इसमें भारत किसी भी पक्ष में किसी भी तर्क से यहाँ पे सहमत नहीं है। वो राष्ट्रीय हितों के संदर्भ में भारत के लिए क्या जरूरी है उस पक्ष में यहाँ पर अपने डिसीजन लेता आया है, अपनी विदेश नीति को संचालित करता आया है, जिसमें भारत के लिए रशिया भी उतना ही जरूरी है जितना भारत के लिए अमेरिका, यूरोपीय देश। और इसलिए भारत ने यहाँ पर किसी का भी पक्ष किसी भी तरीके के प्रस्तावों के माध्यम से यहाँ पर स्वीकार नहीं किया है। ठीक है, बाकी किसी दिन पढ़ेंगे भारत वर्सेस यूक्रेन के मुद्दे पर भारत की विदेश नीति का पूरा एक विस्तार स्वरूप कि कैसी रही है भारत की विदेश नीति शुरू से घटनाक्रम से लेकर वर्तमान की स्थितियों पर भारत की बदलती हुई स्थितियों को। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी का फिर नेक्स्ट लेक्चर में करते हैं।